Hello everyone, welcome back to day three of 100 days coding challenge. I hope कि आपने फर्स्ट टू डेज को अच्छे से देखा। तो इसी तरह हम लोग रोज़ शाम को सात बजे मिलेंगे एंड एक नए क्वेश्चन को अप्रोच करेंगे एवरी डे। सो हमारे साथ जुड़े रहो, मज़े करो एंड सारे फ्रेंड्स को ये Playlist शेयर करो कि हम रोज़ सात बजे एक नए वीडियो के साथ आ रहे हैं, क्योंकि हम लोग अभी बेसिक स्टेज पे हैं तो थोड़ा सा स्लोली हम लोग आगे बढ़ेंगे, फिर एडवांस लेवल पे जाएंगे, एक नए नए क्वेश्चंस को डेली अप्रोच करेंगे। तो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिए, लाइक करिए, वीडियो को शेयर करिए अपने फ्रेंड्स के साथ, क्योंकि नॉलेज को जितना शेयर करोगे नॉलेज उतना ही इंक्रीज होते जाएगा। सो, हम लोग डे थ्री में आ गए हैं। तो सबसे पहले मैंने एक फोल्डर बना दिया था यहाँ पे डे थ्री का, जिसमें हमने alphabet लिख दिया है। तो यहाँ पे हमारा पहला अप्रोच क्या होगा, दो फाइल बनाना, क्योंकि मैं java और python दोनों में code करूँगा। तो सबसे पहले मैं लिखा alphabet dot java dot java extension java file बना देगा, and similarly alphabet dot P Y which will create us the Python file. And हम लोग एक एक करके दोनों में code करेंगे। तो सबसे पहले हम लोग java में जाएंगे। सो हम लोग सबसे पहले java में code कर रहे हैं। तो यहाँ पे मैं डे थ्री का पूरा एजेंडा लिख देता हूँ कि क्या code करना है हमको और कैसा हमारा प्रॉब्लम स्टेटमेंट होगा। सो coding स्टेटमेंट कुछ इस प्रकार से, राइट ए java प्रोग्राम, क्योंकि हम लोग java में पहले code करेंगे, to identify if the character is an alphabet or not. सब यहाँ पे डिस्क्रिप्शन देख लो एक बार कि take an input from the user and check whether it is alphabet or not. तो इनपुट का एग्जाम्पल देख लो, अगर यूज़र ने ए डाला तो हमारा आउटपुट क्या होना चाहिए, क्या it is an alphabet. अगर यूज़र ने कोई नंबर या फिर स्पेशल character डाला तो हमारा आउटपुट क्या होना चाहिए, it is not an alphabet. तो बहुत ही सिंपल सा code है, लेकिन इसका अप्रोच हम लोग हर एक लैंग्वेज में दो दो मेथड से देखेंगे। पहले java में दो मेथड एंड then Python में भी दो मेथड मैं आपको बताऊंगा, एंड एक स्पेशल code होगा जो आपको बहुत मज़ेदार लगेगा, वो मैं वीडियो के किसी भी पार्ट में जाके बता सकता हूँ। सो वीडियो को पूरा देखना। और हम लोग code स्टार्ट करते हैं java में मेथड नंबर वन। तो सबसे पहले हम लोग क्या करते हैं, क्लास डिफाइन करते हैं। So public class and class का नाम क्या होगा, जो हमारा फाइल का नाम है। यहाँ पे फाइल का नाम क्या है, alphabet डॉट java. तो सेम हम लोग यहाँ पे लिख देंगे public class alphabet and open and close curly braces, and here we will import our और we will write our main function. तो public static void main and यहाँ पे स्ट्रिंग एंड आर्ग्यूमेंट्स। तो ये राउंड ब्रैकेट जो है ना यहाँ पे मीन्स स्क्वायर ब्रैकेट्स, या आप स्ट्रिंग के बाद भी लिख सकते हो या आर्ग्यूमेंट्स के बाद भी लिख सकते हो, आ, दोनों केस में ये code वैलिड होता है। Okay, and since we will take input from user, तो हमको स्कैनर फंक्शन को डिफाइन करना होगा, एंड स्कैनर फंक्शन को डिफाइन कर लिए हमको स्कैनर फंक्शन को इंपोर्ट करना होगा। So we will write here import java dot util dot star and this star और asterisk means scanner. So import java dot util dot star, this star means scanner. अब हमने यहाँ पे इंपोर्ट कर लिया स्कैनर को, तो यहाँ पे डिफाइन भी कर देते हैं मेन फंक्शन के अंदर। सो यहाँ पे लिखेंगे स्कैनर और एक वेरिएबल लेंगे S C equal to new scanner system dot in. I hope कि ये स्टेप आप सभी को बहुत अच्छे से क्लियर हो जाए।
सो, अब character को यहाँ डिफाइन करते हैं तो char C H equal to S C dot next. अब देखो जब हम लोग स्ट्रिंग या फिर इंट लेते हैं तो हम लोग नेक्स्ट डॉट इंट या नेक्स्ट डॉट लाइन लिखते थे स्ट्रिंग्स के लिए या इंटीजर्स के लिए। पर मैंने ये पूरा पिछले वीडियो में बता दिया था कि किस तरह से हमको अगर एक ही character लेना है तो हमको क्या लिखना होगा। So S C dot next के बाद आपको यहाँ पे डॉट लगाना है एंड लिखना है char at means character at. So character at, और यहाँ अपने आप विजुअल स्टूडियो code अपना इंडेक्स ले लेता है। और आप चाहो तो वहाँ पे सिर्फ जीरो लिख दोगे तो भी वो character एट इंडेक्स जीरो, समझ गए, उस तरह से इंडेक्सिंग हो रहा है। तो सिंपली ये चीज़ डिफाइन कर देते हैं। सो, अब मेन पार्ट पे आ जाते हैं जो कि है हमारा प्रॉब्लम स्टेटमेंट कि whether a character is alphabet or not. तो उसके लिए हम लोग इफ कंडीशन का यूज़ करेंगे। वैसे alphabet किसे कहते हैं हम लोग, ए से लेकर जेड तक जितने भी लेटर्स आते हैं उनको alphabet कहते हैं। सो, उन्हीं कैरेक्टर्स को let it be in lower case और इन अपर केस, दोनों कंडीशन हम लोग यहाँ पे डाल देंगे। So if C H, C H क्या है, हमारा जो यूजर इनपुट करेगा वो स्टोर कहाँ पे हुआ है, सी एच में। तो C H is greater than equal to A, small A, and ampersand डालो यहाँ पे दो ampersand, and C H is less than equal to small Z, ठीक है। तो यूजर ने अगर ए से लेकर जेड तक कुछ भी चीज़ टाइप किया इन लोअर केस तो वो इस कंडीशन में यूज होगा, ठीक है। और यूज़र बहुत चालाक होते हैं तो वो कैपिटल में भी लिख सकते हैं, तो हम लोग वो कंडीशन पे इसी के साथ मैच कर देते हैं। और फिर वही ब्रैकेट ओपन क्लोज करो एंड लिखो C H is greater than equal to capital A as well as less than equal to capital Z. So अगर यूजर ने ए से लेकर जेड तक इन स्मॉल या फिर ए से लेकर जेड तक इन कैपिटल कुछ भी चीज़ टाइप किया तो वो इस कंडीशन में आ जाएगा और हम लोग सिंपल प्रिंट करेंगे कि the entered character C H is an alphabet. So अगर ये कंडीशन सेटिस्फाई होता है स्मॉल ए से स्मॉल जेड तक और कैपिटल ए से कैपिटल जेड तक, then we will print at the entered character C H is an alphabet. Else हम लोग क्या प्रिंट कर देंगे कि alphabet नहीं है, है ना। ये काफ़ी सिंपल सा code. तो ये था method number one. But one second, देखो यहाँ पे तो हमने आ, एक मैसेज लिखना तो भूल ही गए कि यूज़र कुछ देख के कुछ टाइप करेगा, तो हमारा code को थोड़ा सिस्टमेटिक बनाते हैं। एंड स्कैनर फंक्शन के जस्ट हम लोग नीचे लिखते हैं यहाँ पे, जहाँ पे हमने character लिख डिफाइन किया था ना सी एच, उसके जस्ट ऊपर लिखेंगे कि system dot out dot print L N, और यहाँ पे लिख देते हैं कि प्लीज़ एंटर एनी character या एंटर एनी character. तो यूज़र जब ये मैसेज पढ़ेगा तब वो कुछ टाइप करेगा ए बी सी या फिर कोई एम्परसेंड साइन या फिर कुछ भी सिंबल चीज़, और उस हिसाब से हम वो स्टोर हो जाएगा सी एच में जो हमारा वेरिएबल है, एंड ये सारे कंडीशन वहाँ पे चलेंगे। इफ कंडीशन चेक होगा कि कहीं इनमें से तो कुछ नहीं है, अगर इनमें से कुछ है तो हम प्रिंट करेंगे कि alphabet है, एल्स हम लोग प्रिंट कर देंगे the entered character C H is not an alphabet. Got it? तो इजी सा सिंपल सा छोटा सा code है java में जो कि बताता है कि कोई भी अगर यूज़र ने कुछ इनपुट किया वो alphabet है कि नहीं, वो चेक करने के लिए। तो ये मेथड वन था, थोड़ा लेंदी मेथड था। तो हम लोग मेथड टू देखेंगे। Before that we will see the output of this code. तो एक बार आउटपुट चेक करते हैं, इसको सेव करके मैं रन करता हूँ। I hope कि आपको code समझ में आ गया, कोई दिक्कत नहीं। Let us see the output of this code. तो मैंने code को सेव करके रन किया, यहाँ पे आ गया आउटपुट सक्सेसफुली एग्जीक्यूट हो चुका है। एंटर एनी character, तो यहाँ पे मैं character लिखता हूँ, जी लिखा था, entered character G is an alphabet. बिल्कुल सही, हमारा code अच्छे से रन हो गया है। आप भी ये code ट्राई करो कोई भी ऑनलाइन कंपाइलर में या फिर वी एस code में या ऑनलाइन जी डी बी में, जहाँ भी आपका मन करे। एंटर एनी character, लेट से मैं और एक कुछ character डालता हूँ, एच डालता हूँ। The entered character H is an alphabet, बिल्कुल सही, क्योंकि एच इस कंडीशन में आ रहा है, स्मॉल ए से स्मॉल जेड के कंडीशन में। कुछ और चीज़ यहाँ पे डालते हैं, नंबर डाल के देखता हूँ, एट डाला मैंने, the entered character eight is not an alphabet, बिल्कुल सही। और स्पेशल सिंबल डाला तो ये भी alphabet नहीं है। तो ये था java का मेथड नंबर वन, इसको मैं कमेंट आउट करता हूँ एंड हम लोग मेथड नंबर टू देखते हैं जो कि इससे थोड़ा ईजी होगा। So in method two we are using character dot is alphabetic function, और ये फंक्शन बहुत ज़्यादा सिंपल है, बस इसको लिखो और you can easily in one line you can say that given character is alphabet or not. So मैंने यहाँ पे कमेंट में लिख दिया so that you can easily understand. So method number one से मैं कुछ लाइंस ऑफ code को कॉपी पेस्ट कर लेता हूँ मेथड टू में, जो कि सेम रहेंगे, जैसे कि स्कैनर फंक्शन को इंपोर्ट करना, मैसेज प्रिंट करना कि एंटर एनी character एंड उसको स्टोर करना कैर सी एच वेरिएबल में। ओके, ये सिर्फ सिमिलर है जो हमने ऊपर किया था। अब देखो जो इंपॉर्टेंट चीज़ है वो यहाँ से स्टार्ट होता है, इफ, और यहाँ पे हम लोग को सिंपल लिख देना है character dot is alphabetic function, और उस ब्रैकेट के अंदर हम लोग अपना वेरिएबल लिखेंगे जो कि सी एच है। सो उस चीज़ को यहाँ पे मैं फटाफट लिख देता हूँ। So if C H is alphabetic, sorry यहाँ सी एच नहीं, यहाँ पे आएगा character, तो ये सी कैपिटल होगा, ठीक है, सी एच ए आर, तो ये देख लो अच्छे से लिखना इसको कैपिटल में। एंड इस ब्रैकेट के अंदर हमको लिखना है सी एच जो हमारा वेरिएबल है, एंड ब्रैकेट क्लोज। अगर ये कंडीशन सेटिस्फाई हुआ तो हम लोग सिंपल प्रिंट करेंगे the entered character is means C H, जो कि हमारे यूजर ने इनपुट किया वो alphabet है, तो C H is an alphabet. Simple रख, सिंपल रखते हैं इस code को, ज़्यादा कॉम्प्लेक्स नहीं करते हैं। एल्स हम लोग प्रिंट करेंगे कि C H is not an alphabet. अब देखो जब इफ और एल्स में सिंगल लाइन का सेंटेंस होता है तो आप ये ब्रैकेट नहीं डालोगे तो भी चलेगा, एक ही कंडीशन है तो ये ब्रैकेट डालने की जरूरत नहीं है। You can remove this curly braces. So मैं वो भी यहाँ से रिमूव कर देता हूँ, उसकी कोई आवश्यकता नहीं है इस code में। If condition है या एल्स कंडीशन है, इजीली अंडरस्टैंडेबल है। हाँ, सो ये यहाँ से मैं इसको रिमूव ही कर देता हूँ, इसको रख के कोई फ़ायदा नहीं है, फालतू में हमारा स्पेस जा रहा है। सो आई होप कि आपको मेथड नंबर टू जो character is alphabetic or not ये फंक्शन का यूज़ करके किया था, ये आपको समझ में आ गया। आउटपुट देखो, मैंने टी लिखा, टी इज़ एन alphabet, बिल्कुल सही हमारा code रन हो गया। एक और बार रन करते हैं, एंटर एनी character, तो यहाँ पे अगर मैं कैपिटल टी लिख रहा हूँ ये भी alphabet है, very good. Enter any character, अगर मैं यहाँ पे एट द रेट सिंबल डालूँ, at the rate symbol is not an alphabet, absolutely correct. तो देखो आप मेथड नंबर वन में इतने number of lines of codes लिखे और मेथड टू में सिर्फ सिंपल हमने character is alphabetic or not ये फंक्शन का यूज़ किया, फिर भी आउटपुट सेम मिल रहा है। सो इट्स ऑन यू कि आपको किस अप्रोच से जाना है। मैंने दोनों अप्रोच आपको दिखा दिए, आउटपुट भी देखो आपके सामने मैं कर रहा हूँ और ये दोनों मेथड आपके सामने, आपको जो मेथड अच्छा लगे उस मेथड से करो। तो ये थे java के दो मेथड, किसी भी character को फाइंड करना कि वो alphabet है कि नहीं। ये डे थ्री है इसलिए हम लोग बेसिक कोड्स कर रहे हैं, जैसे जैसे डेज बढ़ेंगे हम लोग एडवांस लेवल पे मूव करेंगे। So now let us move towards the Python part, ठीक है। सो ये डे थ्री था, तो हम लोग python की तरफ बढ़ेंगे और ये सारा code आपके पास अवेलेबल हो जाएगा। सो हम लोग alphabet डॉट python में आ गए और यहाँ पे हम लोग क्या करेंगे, write a Python program to identify if the character is an alphabet or not. Same problem statement है बट लैंग्वेज डिफरेंट है, डिस्क्रिप्शन भी सिमिलर ही है। अगर इनपुट ए रहा तो alphabet, अगर कुछ नंबर या फिर स्पेशल सिंबल रहा तो वो alphabet नहीं है। सो, हम लोग यूजर से इनपुट लेते हैं, तो सी एच हमारा वेरिएबल है, इक्वल टू python में इनपुट कैसे लेते हैं, इनपुट फंक्शन लिख के। So C H equal to input, please enter any character. बहुत ही हमने सिस्टमेटिक और एक पीसफुल मैसेज लिखा और जैसे यूज़र ने कुछ इनपुट इनपुट किया वो हम लोग सी एच में स्टोर कर देंगे और यहाँ पे कंडीशन लगा देंगे जो java में लगाए थे। If C H is greater than equal to small a and C H is less than equal to small z और C H is less than C H is greater than equal to capital A and C H is less than और इक्वल टू कैपिटल जेड। अगर ये कंडीशन सेटिस्फाई हो रहा है तो हम लोग सिंपली प्रिंट कर देंगे जो सी एच है वो alphabet है, एल्स सी एच alphabet नहीं है। दो लाइन का code है, कोई डाउट किसी को कुछ भी तो कमेंट करो। सो, ये था python का method number one and I hope कि इससे ईजी आपको कुछ नहीं है। इससे आसान भाषा में अगर कोई आपको समझा दे तो भाई मुझे बता देना। देखो इतना इजीली मैंने समझा दिया। तो मेथड टू भी देखेंगे हम लोग इसका, बट उसके पहले इस code का हम लोग आउटपुट देख लेंगे। सो, देख लो हमने सी एच लिया यूजर से, इफ अगर ये कंडीशन सेटिस्फाई हो रहा है मीन्स ए से लेके जेड तक स्मॉल में या ए से लेके जेड तक कैपिटल में कुछ यूजर इनपुट करा है तो वो alphabet है, एल्स वो alphabet नहीं है। तो आउटपुट देखते हैं किस प्रकार से इसका आता है। तो इन सभी को हम लोग सेव कर देते हैं and let us see the output of this code. So जैसे मैं इसको रन करूंगा तो यहाँ पे आएगा message please enter any character. So I will enter one character here. So I enter D, the entered character D is an alphabet, correct. Enter any character, मैंने वाई डाला, वाई इज एन alphabet, बिल्कुल सही। मैं यहाँ पे कोई नंबर डालता हूँ four, four is not an alphabet, ये भी सही है।
कुछ और देखें आउटपुट, let's see. चलो एंटर एनी character, अगर मैं यहाँ पे डॉलर सिंबल डाला, is not an alphabet, absolutely right, हमारा code परफेक्टली रन हो गया। सो अब हम लोग मेथड नंबर टू देखेंगे python में। मेथड वन था using if else condition, normal if else condition, and method two में हम लोग यूज़ करेंगे इज अल्फा फंक्शन का। इज अल्फा फंक्शन यूज़ करके हम लोग बहुत ईजिली एक लाइन में आउटपुट निकाल सकते हैं। सो देखो यार, वीडियो को लाइक करना, सब्सक्राइब कर दो और शेयर तो कर ही देना, क्योंकि हम लोग हंड्रेड डेज तक ये चैलेंज रखने वाले हैं, हर दिन एक नया क्वेश्चन। तो देख लो यहाँ से मैं ये इनपुट वाला code कॉपी कर लेता हूँ, यहाँ पे पेस्ट कर देता हूँ, क्योंकि we programmers like control C control V. So हमने यहाँ पे इनपुट ले लिया। इनपुट में क्या डिस्प्ले होगा, सबसे पहले आउटपुट स्क्रीन पे क्या डिस्प्ले होगा, प्लीज़ एंटर एनी character. तो यूज़र इसको पढ़ के character इनपुट करेगा। तो उसके बाद हमारा सिस्टम क्या काम करेगा, इफ कंडीशन लगेगा, if C H dot is alpha, और ये फंक्शन ओपन क्लोज हो गया तो हम लोग प्रिंट कर देंगे कि ये alphabet है। ये लाइन मैं यहाँ से कॉपी कर लेता हूँ एंड यहाँ पे प्लेस कर देता हूँ। एंड एल्स अगर ये नहीं है तो क्या होगा, alphabet नहीं है, तो इसको यहाँ से मैं एल्स कंडीशन को भी कॉपी करके पेस्ट कर दिया। देख लो कितना ईजी सा code था, सिर्फ यहाँ पे एक ही चीज़ लिखे हमने, C H dot is alpha. So कैसा लगा ये code, बस C H dot is alpha function लगाया और हमारा code रन होगा। चलो आउटपुट देखते हैं इसका। प्लीज़ एंटर एनी character, तो यहाँ पे मैं एंटर कर रहा हूँ T, so T is an alphabet, बिल्कुल सही जवाब। कुछ और एग्जाम्पल देखेंगे हम लोग यहाँ पे। Please enter any character, I will enter here let's say R, R is an alphabet. हमारा code एकदम अच्छे से रन हो रहा है, मीन्स इज अल्फा फंक्शन काम करेगा python में, इसीलिए python का बहुत ज़्यादा यूज़ होता है। ई एंटर किया, E is an alphabet. So ये था python में code, दोनों मेथड मैंने python के बता दिए एंड दोनों मेथड मैंने java के भी बता दिए। सो आपके पास पूरा वीडियो है, पूरा code आपके पास है, आपको जो अटेम्प्ट करना है अच्छे से करो and you will get the output. देख लो ये मैंने java में रन किया है चीज़ तो भी आंसर आ रहा है, python में करूँगा तो भी आंसर आएगा। तो कुछ कैरेक्टरिस्टिक डालते हैं यहाँ पे, आर डालते हैं, आर alphabet है। जिस भी प्रोग्रामिंग लैंग्वेज में करो, टॉपिक अगर ये है कि एक alphabet है कि नहीं ये निकालना है, तो आपको लॉजिक यही लगाना है सबसे पहला वाला कि वो रेंज में आना चाहिए स्मॉल ए से स्मॉल जेड तक और कैपिटल ए से कैपिटल जेड के बीच में। एंड और java और python में कुछ स्पेशल जो मेथड टू मैंने बता दिया फंक्शन यूज़ करके, वो भी आप कर सकते हो। सो ये रहा आपके पास सारा code. तो अब मैंने जो आपको बताया था स्टार्टिंग में कि मैं एक सरप्राइज code देने वाला हूँ, उसको हम लोग चेक कर लेते हैं। So we are going to write a surprise code for you all, जैसे कि मैंने आपको स्टार्टिंग में प्रॉमिस किया था। सो ये code कुछ इस तरह से, write a Python program to check whether a character enter is alphabet, digit और एनी स्पेशल character. तो देखो हम लोग इनपुट सेम रखेंगे, C H is equal to input, please enter any character, user एक character डालेगा, अगर वो alphabet है कि नहीं वो चेक करने के लिए हम लोग ये इफ कंडीशन को यहीं से कॉपी पेस्ट कर लेते हैं, कोई इसमें टाइम वेस्ट नहीं करेंगे हम लोग। ये कंडीशन आप सभी को अच्छे से याद ही था, ठीक है।
अगर ये कंडीशन नहीं रहा तो कौन सा कंडीशन हो सकता है, डिजिट का। तो डिजिट के लिए भी हम लोग अभी देख लेंगे। ये character वाला आपको समझ गया, स्मॉल ए से स्मॉल जेड तक होना चाहिए, कैपिटल ए से कैपिटल जेड तक होना चाहिए। एल्स if अगर वो character alphabet नहीं है तो वो क्या हो सकता है, डिजिट हो सकता है। तो उसका कंडीशन क्या होगा, if C H is greater than equal to zero and C H is less than equal to nine, then we can say that it is an, uh, it is a digit. So print the entered character C H is a digit. So मैं ये चीज़ यहाँ से कॉपी कर लेता हूँ। टू सेव द टाइम मैं यहाँ पे कॉपी पेस्ट ही कर रहा हूँ क्योंकि लॉजिक वही था, कुछ सेंटेंस वगैरह मैं टाइप करूँगा तो और टाइम लगेगा, इसीलिए देख लिया डिजिट का क्या लॉजिक था। एल्स इन सब के अलावा जितने भी कीबोर्ड में से कुछ भी यूज़र ने अगर टाइप किया तो वो क्या होगा हमारा special characters. The entered character C H is a special characters. User ने कुछ डाला अगर ए से लेकर जेड के बीच में स्मॉल में या कैपिटल में तो वो alphabet होगा। जीरो से नाइन के बीच में कोई भी नंबर डाल दिया तो वो डिजिट होगा। एल्स बाकी कुछ भी अगर क्लिक कर दिया तो वो क्या हो गया, स्पेशल character. तो इसको सेव करके एक बार रन करके चेक करते हैं आउटपुट हमारा कैसे आता है। So please enter any character, ये डिस्प्ले हुआ आउटपुट स्क्रीन पे and I will give some input here. मैंने ए लिखा, ए इज एन alphabet, बिल्कुल सही। मैं यहाँ पे एट लिखा हूँ number, eight is a digit, बिल्कुल सही। और कोई स्पेशल character देखते हैं, at the rate, at the rate is a special character. Code perfectly run हो गया। देखो ये एग्जाम में पूछ सकता है कभी भी पाँच मार्क्स दस मार्क्स के लिए, so be prepared. So let us see some more example, फिर आपको और अच्छे से क्लियर हो जाएगा सब चीज़ें। प्लीज एंटर एनी character, मैंने एफ डाला, एफ इज एन alphabet. मैंने यहाँ पे एम वो परसेंटेज का सिंबल डाला, वो स्पेशल character है, बिल्कुल सही। डिजिट में मैं जीरो डाल रहा हूँ तो ये डिजिट है, परफेक्ट हो गया code. आपको समझ गया किस तरह से ये स्पेशल सरप्राइज code रन करता है, ठीक है। डिजिट, alphabet एंड character सब कुछ हमने यहाँ पे चेक कर लिया। सो ये था python का code और इसमें हमने डे थ्री में क्या-क्या सीखा कि किस तरह से कोई भी character का यूज़र इनपुट कर रहा है तो वो alphabet है कि नहीं ये चेक करना, वो डिजिट है या स्पेशल character है वो भी हमने लास्ट में देख लिया। सो ये डे थ्री था, काफ़ी अच्छा रहा था, अमेजिंग था। कल फिर मिलते हैं शाम को सात बजे इसी चैनल पे। तब तक के लिए happy learning, stay tune tomorrow at seven P M. हम कल फिर मिलेंगे डे फोर में। तब तक के लिए चैनल को सब्सक्राइब करके रखो, नोटिफिकेशन ऑन कर देना, वीडियो को शेयर करना अपने फ्रेंड्स के साथ ताकि वो भी लाइव सेशन में आ सके शाम को सात बजे। Happy learning, have a good day.